देखो, बैंक में धन, काम में मन और ipl में sanju samson, जब हो तभी मजा आता है। हेलो, मैं हूं raunak, Run Tantra में आपका स्वागत है और ये है ipl स्पेशल। कल मैंने ये डिक्लेयर किया था कि आज से हम ipl टीम को प्रीव्यू करेंगे और आपसे मैंने पूछा था कि ये बताओ सबसे पहले किस टीम के बारे में बात करना चाहिए। और कल के कमेंट बॉक्स को देखकर हमें पता चल गया कि अगर हमने राजस्थान और sanju samson के अलावा किसी और टीम की बात करी तो हमारे ऊपर मुकदमा दायर हो जाएगा अदालत में। भैया गजब फैन फॉलोइंग है संजू भैया की। मुझे तो अब आपके सामने विराट कोहली और बेंगलुरु के फैंस हल्के लगने लगे। मैं तो कहता हूं राजीव चौक पर मेट्रो की सीट मिले ना मिले, <laughs> लेकिन फैंस एकदम sanju samson जैसे मिलने चाहिए। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं राजस्थान की Team Preview और अगले तीन पॉइंट में हम आपको बताएंगे कि इस टीम में क्या बढ़िया है और क्या दिक्कतें हैं और कैसे गुजर सकता है इनका इस season ipl। Point number one, sanju samson खुद। अब देखो संजू भैया ने फैन फॉलोइंग तो बहुत बढ़िया जमा कर रखी है, लेकिन अगर वो अपने हेलमेट पर नजर बट्टू लगाकर खेलेंगे तो उनको नजर भी नहीं लगेगी और फिर उनकी जिंदगी सॉर्ट हो जाएगी। क्योंकि देखो एक पक्ष तो ये कहता है कि उनके साथ भेदभाव तो हुआ है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के साल में उन्होंने वनडे खेला, फिर वनडे के साल में उन्होंने टी ट्वेंटी खेला और अब एक बार फिर से टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के साल में उन्हें वनडे टीम में जगह मिलने लगी है। हालांकि अफगानिस्तान के खिलाफ उनका टी ट्वेंटी सीरीज में जगह मिली, लेकिन एक बार फिर यहां पर जितेश शर्मा को उनके ऊपर खिलाया गया और जब फाइनली संजू को एक मौका मिला तो वो जीरो पर आउट हो गए। तो जब संजू भाई को ये पता है कि उनको मौके कम मिलते हैं तो उनको क्रंच मोमेंट पर परफॉर्म करना पड़ता है। फिलहाल जितना मैं जानता हूं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए इस टीम मैनेजमेंट के first choice wicket keeper Jitesh Sharma है, क्योंकि संजू का नाम अफगानिस्तान सीरीज में था तो मैं ये मानकर चल रहा हूं कि उनके ऊपर भी नजर है। ईशान किशन इस वक्त बीसीसीआई की गुड बुक में नहीं है। केएल राहुल का टी ट्वेंटी में कोई खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है। ऐसे में संजू के लिए ये ipl गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो सकती है। अगर वो जितेश शर्मा से बेहतर प्रदर्शन कर ले गए तो न सिर्फ उनकी टीम राजस्थान को फायदा होगा बल्कि इंडियन टीम में भी उनकी जगह पक्की हो सकती है। पॉइंट नंबर दो है राजस्थान का ओपनिंग पेयर। एक तरफ जॉस बटलर और दूसरी तरफ यशस्वी जायसवाल। शायद ही किसी टीम की ओपनिंग जोड़ी इतनी धमाकेदार होगी जितनी राजस्थान की है। इसके साथ ही राजस्थान का जो स्पिन बॉलिंग डिपार्टमेंट है वो भी चौबीस कैरेट सोना है। आप सोचो रविचंद्रन अश्विन, चहल और एडम जैम्पा एक ही टीम में खेल रहे हैं, यानी इंडियन पिचों पर आपके पास बारह ओवर ऐसे स्पिनर्स के हैं जो वर्ल्ड क्लास हैं। उसके ऊपर आप ऐड कर लीजिए ध्रुव जुरेल, कुलदीप सेन जैसे इंडियन यंगस्टर्स, तो मामला बहुत एक्साइटिंग हो जाता है। पॉइंट नंबर तीन में हम आपको यह बता देते हैं कि rajasthan royals के लिए चिंता का विषय क्या है। सबसे पहले तो ये कि ट्रेंट बोल्ट का बैकअप नहीं है। ऊपर वाला ना चाहे, लेकिन अगर ऐसा हो गया कि ट्रेंट बोल्ट अवेलेबल ना हुए तो राजस्थान का फास्ट बॉलिंग डिपार्टमेंट बहुत हल्का है। एक और दिक्कत जो मुझे नजर आ रही है वो है इंपैक्ट ऑलराउंडर भी नहीं है। जैसे मुंबई के पास पंड्या, कोलकाता के पास रसल, चेन्नई के पास शिवम दुबे, उस बराबरी का कोई ऑलराउंडर राजस्थान के पास है नहीं जो गेम चेंज कर दे। राजस्थान में बहुत सालों से बहुत भरोसा रियान पराग के ऊपर किया जाता है, लेकिन पिछले कुछ टाइम से पराग स्टाइल करने में ज्यादा और काम करें आधा, ये वाला हिसाब रखे हुए हैं। हालांकि रियान पराग का डोमेस्टिक सीजन बहुत अच्छा गया और राजस्थान यही दुआ करेगी कि जो काम रियान पराग ने असम के लिए डोमेस्टिक में किया वो उनके लिए ipl में कर दें। प्रेडिक्शन अगर आप मुझसे पूछें तो मुझे लगता है राजस्थान डेफिनेटली टॉप फोर में जानी चाहिए। नहीं गई तो मुझे हैरानी होगी और दुख भी। आपके हिसाब से राजस्थान की टीम को आप दस में से कितने नंबर देंगे टूर्नामेंट शुरू होने से पहले, कमेंट करके बताइएगा। और कल किस टीम का प्रीव्यू लेकर आऊं ये भी जरूर बताना। कल मिलते हैं, चैनल सब्सक्राइब करके जाना, Facebook पे देख रहे हो तो पेज को लाइक करना। जय हिंद।